Hello everyone, welcome to Vedh Academy. तो आज हम करने वाले हैं क्लास 5 का NSO olympiad workbook solve और वो भी चैप्टर 5। अगर आपने हमारा पहले के वीडियो वॉच नहीं किए हैं तो हमारे चैनल पे जाके वॉच कर सकते हैं, और आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और या फिर आपके फ्रेंड्स हैं जो olympiad के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप उन्हें भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी एजुकेशन और olympiad इतनी ईजी जा सके। तो चलिए फटाफट वन बाय वन सारा क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो ये पार्ट 1 होने वाला है जिसमें हम 10 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एंड फिर पार्ट 2 में हम rest of the question solve करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर 5 है Pollution and Calamities, और इसमें जो टेस्ट की आने वाली है वो किससे रिलेटेड है? Pollution of air, water and soil, noise pollution, conservation of air, water and soil, global warming and calamities. ठीक है, तो चलिए हम फर्स्ट टाइम क्वेश्चन आंसर्स क्वेश्चंस जो है उसे हम सॉल्व कर लेंगे एंड देख लेंगे उसमें क्या-क्या पूछा गया है। The rapid flow of a snow, uh, snow down a hill और माउंटेन साइड इज कॉल्ड। तो जो रैपिड फ्लो होता है स्नो का हिल से जब वो गिरता है, आपने देखा होगा, अगर आपने बाहुबली पिक्चर देखा है तो ज़रूर देखा होगा कि उसमें जब स्नो से बर्फ गिरता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे सुनामी कहते हैं, एवलांच कहते हैं, स्नोफॉल कहते हैं या टाइफून कहते हैं। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर होगा एवलांच, उसे एवलांच कहते हैं। अब यहाँ पे अच्छा, एवलांच किस, किस लिए होती है? अगर मान लीजिए कि नीचे की सतह हिल जाए तो बर्फ जो होते हैं उसके ऊपर वो क्या होता है, स्लाइड ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से एक अचानक से बहुत सारे बर्फ गिरने की वजह से, गिरने की वजह से जो हलचल होती है उसे एवलांच कहते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। Select the odd one out on the basis of biodegradable and non biodegradable. तो बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल हम किसे कहते हैं? बायोडिग्रेडेबल मतलब जो, अ, एनवायरनमेंट में, अ, एनवायरनमेंट के साथ घुल मिल जाता है, मिक्सअप हो जाता है, दैट इज बायोडिग्रेडेबल। और अनबायो-, नॉन बायोडिग्रेडेबल हम किसे कहेंगे? नॉन बायोडिग्रेडेबल का मतलब है, मेरे पेन गिर गई, ओके। नॉन बायोडिग्रेडेबल का मतलब है जो मिट्टी में मिलती नहीं है, जल्दी मिलती नहीं है, उसे थाउजेंड्स ऑफ थाउजेंड्स ईयर्स लगते हैं मिलने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर हम प्लास्टिक की बात कर ले तो प्लास्टिक को हंड्रेड्स ऑफ ईयर लगते हैं मिट्टी में मिक्सअप होने के लिए, इसीलिए प्लास्टिक का यूज़ कम करना चाहिए। वहीं पे अगर आप पेपर बैग की बात करोगे तो वो किससे बना हुआ है?
वुड से ही बना होता है, तो इसीलिए वो बहुत जल्दी ही मिट्टी में मिक्सअप हो जाता है, तो उसे बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं। तो steel rod, mobile phone, hay and umbrella. तो आप यहाँ पे देखिए, स्टील रॉड तो आपको पता है, ल-, मतलब लोहे का रॉड को कहा है, स्टील का रॉड को, अ, स्टील रॉड का है। मोबाइल फ़ोन, अम्ब्रेला, अम्ब्रेला भी अगर आप देखोगे तो स्टील, अ, स्टील का रॉड होता है उसमें और, अ, कपड़े का बना हुआ होता है, तो उसमें जो कपड़े का यूज़ किया जाता है वो <coughs> नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है। तो हे की बात करें तो हे क्या है, चारा आप बोल सकते हैं, जो गाय खाती है, ग्रास बोल सकते हैं, तो वो एक बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है, तो इसे हम सेलेक्ट करेंगे। ओके, ये सब नॉन बायोडिग्रेडेबल चीज़ें हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। Select the correct statement regarding volcanic eruption. Volcanic eruption मतलब जब ज्वालामुखी फटती है तो उससे रिलेटेड हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट निकालना है। तो poisonous gas are release during the volcanic eruption, ये सही स्टेटमेंट है, क्योंकि जब भी वोल्केनिक, अ, इरप्शन होता है तो बहुत ही पॉइजनस गैस उसमें से निकलते हैं। नंबर बी में बोला है एन इरप्टिंग वोल्केनो में ट्रिगर सुनामी और अर्थक्वेक, ये भी सही है। अगर इरप्टिंग वोल्केनो हो तो उससे सुनामी और अर्थक्वेक जैसी चीज़ें भी हो सकती है। The Barren Island is an active volcano. Barren Island जो है वो एक एक्टिव वोल्केनो है जो अंडमान आइलैंड, आइलैंड में है इंडिया के, ये भी सही है। तो इसका, इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? कोई सा भी इनकरेक्ट स्टेटमेंट नहीं है, सभी करेक्ट स्टेटमेंट है। तो option D will be a correct answer. Okay, let's do the question number four. Greenhouse ga-, gases causes global warming. Which of the following is the green ga-, greenhouse gas? तो ग्रीन हाउस गैस जो है उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग जैसी चीज़ें हो रही है। तो ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सा फ-, इसमें जो ऑप्शन दिए हुए हैं कौन सा जिम्मेदार है? Water vapour, C F C S gas और कार्बन डाइऑक्साइड या ऑल ऑफ दिस। तो इसका सही आंसर होगा all of this. Water vapour, C F C gas और कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। तो मैं आपको बता दूं कैसे, जब भी हमारे अर्थ में सन से आई हुई जो गर्मी है वो जब अंदर आती है एंड फिर किसी वजह से वो बाहर वो हीट नहीं जा पाती है, तो वो क्या करता है, हमारे अर्थ को गर्म करता है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। तो ऑल ऑफ दिस इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। Select the method that prevent soil erosion by water. जो वाटर से सॉइल इरोजन होता है वो कौन सी चीज़ है, कौन सा मेथड है जो प्रिवेंट करती है। पहला है टेरेस फार्मिंग, फिर है विंड एम्बैकमेंट, फिर है एम्बैकमेंट्स या बोथ ए एंड सी। तो इसका सही आंसर होगा both A and C, option D. Okay, let's do the question number 6। Question number 6 में क्या बोला है? Select the correct statement regarding water pollution. Water pollution से रिगार्डिंग आपको सेलेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। ऑप्शन ए में बोला है suspended impurity make water more transparent causing death of submerged aquatic plant. तो ये एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, सस्पेंडेड पार्टिकल्स जो होते हैं वाटर में वो वाटर को ट्रांसपेरेंट बनाते हैं और बहुत सारे उसकी वजह से, अ, एक्वेटिक एनिमल मर जाते हैं, तो ये नहीं है। नंबर बी में बोला है polluted water can cause disease like typhoid. Polluted water जो है वो डिजीज कॉज कर सकती है, जैसे कि टाइफॉइड हो गए, कॉलेरा हो गया एंड डायबिटीज़ हो गया। तो डायबिटीज़ जो है वो पानी से होने वाली बीमारी नहीं है, तो ये भी स्टेटमेंट गलत है। वाटर Pollution नंबर सी में बोला है water pollution increases dissolve oxygen level in water. अगर पानी को तुम पॉल्यूट कर दोगे तो उसका ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाएगा, तो ये तो गलत स्टेटमेंट है, राइट। तो नंबर डी में बोला है agriculture run off pollute water by adding pesticide and fertilizers into it. तो एग्रीकल्चर का वाटर जो रन ऑफ हो जाता है और पानी के साथ मिल जाता है तो वो पानी को पॉल्यूट करता है, क्योंकि मिट्टी में क्या मिला होता है, पेस्टिसाइड एंड फर्टिलाइजर। तो ये जो है ये एक करेक्ट स्टेटमेंट है, option D will be your correct answer. Okay, let's do the question number 7. When oxides of nitrogen and sulfur react with water in the air, that they causes, जब भी nitrogen oxide and sulphur dioxide water vapour में मिक्सअप हो जाते हैं तो उसे क्या होता है, दे कॉजेस, ऑप्शंस में बोला है ozone depletion, global warming, acid rain और ऑयल स्पिल। तो इसका सही आंसर होगा acid rain. Number 7, acid rain. जब भी वाटर वेपर, वाटर वेपर क्या होता है, ऊपर जाके क्लाउड में कन्वर्ट हो जाता है एंड क्लाउड फिर बारिश बन के नीचे आती है। तो जब वाटर वेपर में, अ, एसिड मिक्सअप हो जाएँगे, nitrogen oxide and sulphur sulphur oxide, तो वो पा-, वाटर वेपर के साथ मिलके क्या करेंगे, एसिड रेन क्रिएट करेंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर 8 में क्या बोला है, refer to the given Venn diagram and select the option that correctly identify X and Y. तो यहाँ पे एक वेन डायग्राम है, अगर आप देखेंगे तो ये वेन डायग्राम को आपको देखना है और इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो आपको बताना है। तो पहला चीज पूछा क्या है वो देख लेते हैं। पहला चीज इसमें पूछा है, पहला चीज इसमें क्या पूछा है, natural disaster cause due to the shaking of the earth. तो ये वाई बोला है, वाई से हमें फाइंड आउट करना है। जो नेचुरल डिजास्टर, डिजास्टर होते हैं because of shaking of the earth, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे हम कहेंगे <coughs> Earthquake, right? जो अर्थ के शेकिंग से होता है दैट इज द अर्थक्वेक। अब बोला है it is a result in the formation of giant waves, giant waves तो वो सुनामी होगा। तो इसका सही आंसर होगा option number B. Okay, let's do the question number 9। The given figure shows terrace farming, it helps in, terrace farming किस, किस चीज़ के लिए हेल्पफुल होता है? Reducing soil erosion by wind, reducing soil erosion by water, reducing soil erosion by overgrazing या reducing soil erosion by deforestation. तो इसका सही आंसर होगा टेरेस फार्मिंग सॉइल इरोजन किससे क्रिएट होता है? बाय वाटर। बाय वाटर से होने वाला जो सॉइल इरोजन होता है उसे रिड्यूस करने में हेल्प करता है। चलिए question number last, that is question number 10 देख लेते हैं। Human carry out deforestation to provide space for building and farms. तो ह्यूमंस क्या कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन किस लिए कर रहे हैं? ताकि वो बिल्डिंग और फार्म्स के लिए स्पेस बना पाए। Some also cut down trees to provide wood for furniture. कुछ लोग क्या करते हैं, वुड किस लिए काटते हैं, मतलब ट्रीज किस लिए काटते हैं, ताकि उनको लकड़ियाँ मिले, ताकि तो वो उससे फर्नीचर बना सके, पेपर बना सके, है कि नहीं। Which of the following would possibly result for the above activity. कौन सी चीज़ पॉसिबली रिजल्ट है अबव एक्टिविटी के लिए? टॉप सॉइल इरोजन में occur, some animals may become extinct, तो ऊपर की जो मिट्टी होती है उसकी उपजाऊपन खत्म हो जाएगी, एनिमल्स कुछ जानवर जो है वो आते वक्त तक खत्म हो जाएंगे, विलुप्त हो जाएंगे। ऑप्शन 3 में बोला है there may rise a problem of global warming, global warming भी बढ़ जाएगी। फिर बोला है some possible source of natural drugs to cure disease, जो कुछ ऐसे भी प्लांट्स होते हैं जो डिजीज क्योर करते हैं वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे, मे बी लॉस्ट। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? तो ये चारों ही इसका सही स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे देखिए आपको स्टेटमेंट दिया है ए बी सी डी, तो यहाँ पे हम डी को ऑप्ट करेंगे because this is the correct answer. Hope so आपको ये 10 क्वेश्चंस जो है फुली अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तब भी अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में तो आप मुझे कमेंट नहीं कर सकते, लेकिन, अ, आप मुझे कमेंट तो नहीं कर सकते, लेकिन, अ, बिकॉज ऐसा है यूट्यूब की पॉलिसी की वजह से जो ब-, जो बच्चों के लिए बनाई गई वीडियो होती है उसमें कमेंट सेक्शन जो है वो नहीं दिया जाता। कोई बात नहीं, आपको पक्का मुझे ये लगता है ये समझ में ज़रूर आया होगा। और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि आप जितने अपने सोसाइटी में एजुकेशन फैलाएंगे हमारी सोसाइटी उतनी ही एजुकेट होगी।
और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और मुझ तक ये पहुंचाना चाहते हो कि मैम मुझे ये वीडियो पसंद आया है, नाइस explanation, तो मुझे लाइक ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को, इससे मुझे पता चल जाएगा। क्योंकि जब जब आप लाइक करते हो ना तो नाम के साथ हमें आ, क्या बोलते हैं उसे, नोटिफिकेशन आता है कि इस इंसान को आपका वीडियो बहुत पसंद आया। तो चलिए ऐसे ही बने रहिए, तब तक के लिए स्टे ट्यून एंड बाय।